जै शन्रे फ्रीय भक्त करों मैं कुल्मारपमिनी आप सभी का स्वागत करते हूं हमारे आज केस कारिक्रम में ये कारिक्रम हमारे शनी पीच मंदिर नई दिली से हम आप सभी लोगों के लिए लेकर के आते हैं आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि ऐसे वो कौन से तीन कारण हैं आपके वो कौन सी तीन आदते हैं जिसके कारण आप अपने जीवन में असफल होते हैं आप सभलता को प्राप्त नहीं कर पा रहें सब कुछ करने के बाद भी जीवन में आगे नहीं बढ़ रहे हैं आप से लोग जो पीचे थे वो आपसे आगे बढ़ने लगी हैं आगे बढ़ते जा रहे हैं लेकिन आप उन्ही परिस्थित्यों में अटके हुए है भई के भई हैं क्यूं विजैश्रे आपको प्राफ्त नहीं होती क्यूं सफलता आपको प्राफ्त नहीं होती उसके तीन मुख्य कारण में आपको बताने बाले आप इस वीडियो को अंच पर जरूर देखें समझें और उन कारणों को दूर करें अगर आप अपनी राशी के अनुसार उन तीन आदतों को तीन बुरी आदतों को दूर कर देंगे तो मैं आपको वच्छन देती हूं कि आप अवश्य ही अपने जीवन में सफल माता लक्ष् क्रिपा आपको प्राफ्त होगी जीवन में कभी भी आपको कोई भी आभाव नहीं सताएगा अगर आपनी हमारे ही चैनल गुरु रचनी शिशी जी अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन घंटी का आइकन जरूर दबाएं ताकि हर नया वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिपिकेशन आपको आपकी मुबाइल स्कून पर दिखाई दें कभी दास जी ने कहा है निन्नक नीरे राखिये आंगन पुटी छवाए बिन पानी साबुन बिना निर्मल करिक सुखाए यानि कि जो आपकी आपको एसा बना देता है जिससे जीवन में आफ सकी आपके और कोई गल्ती 음식 ना रहे और आप आगे बढ़ सकी आज इस वीडियो में मैं आपको आपकी राशी के अनुस्तार को तीन बुरी आदते बताने जा रही हूं वो तीन बुरी बाते बताने जा रही हूं जिन्हें करने से आप जीवन में असफल हो रहे हैं जिसके वज़े से आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं जो आपके रस्ते के कांटे हैं अज उनकी और मेरा संकेत होगा लेकिन अपनी कम्यों को सुनना उसे स्विकार करना और उसे सुधारना बहुत ही कफिन का रहे हैं हो सकता है बहुत से लोग मैं जो कम्यां बताओं उसे स्विकार ना कर सके या हो सकता है स्वीकार कर गी लिया तो उसे सुधार न कर सकता है हो सकता है, बहुत से लोगों को ये वीडियो पसंद आए, आप इसे डिस्लाइड कर आपका शुग चिंतक होने के नाते, एक गुरु होने के notie और एक मा होने के notie कि मेरा ये करतव्वे है कि मैं आपको आपकी कमिया बता हूँ इसलिए नहीं कि मैं आपको नीचा दिखाना चाहती हूँ या आपको पुराई होना चाहती हूँ परन्तु इसलिए ताकि आप अपनी उन कम्यों को दूर करके सर्वशेष्ट बन सके आप दूर जीवन में सफलत आपको प्राप्त कर सकें और मुझसे कहें गुरुमा आपकी खिरिफा से आज हम यहां कर पहुंच रहे हैं चलिए आपकी राशी के अनुसार वो तिन ऐसी बाते बताते हैं वो तिन बुरी आदते बताते हैं वो तीन कमिया बताते हैं जिसे Robotते आप अपने जीवन में सफल नहीं हो पाती यदि आप इन कारणों को जान करके अपनी उन बुरी आद्थों को सुधार लेते हैं तो 100% आपके जीवन में सफलता होगी सबसे पहली कमी जो ब्रश्च राशी वालों में होती है हो है कि ये लोग सब की बातों में आजाते हैं उबाब भोला हुता है लäकिन सब की बातों में आना भी अच्छा नहीं आप अपने हिसाब से सोच समझ कि ही अपने जीवन में नेने लिया करें जो भी नेने लेना चाहते हैं उस पर अड़ि हुए किसीके भी कुछ कहने से विचलत नहो तब ही आप जीवन में सफल ऊसकी आपको समझ आ गया कि इसे छोड़ देना चाहिए लेकिन फिर भी आप जिद पे अड़े रहते हैं कि नहीं इस कारे को तो हमने करना ही करना है वो जो जिद है आपकी जो कभी-कभी आप पकड़ लेते हो उस जिद से बचना क्योंकि ऐसे जिद आपके लिए हानिकारत बनती है तीसरा कारन जो असफलता का वरश्यब राशे वालों के लिए रहता है वो है उनका lazy होना सुस्त होना जीवन में इतना भी सुस्त ना हो कि आपके जीवन में आपके सामने से आपकी opportunities आपके लिए जो भी मोके बन रहे हैं उत सभी को आपको बातर। तो अपने आप में खोने के बजाए आप थोड़ा सजग रहें, आप थोड़ा सा चुस्त रहें ताकि आप समय आने पर जो भी opportunities आपके सामने आती हैं, जो भी रस्ते आप को बेते हैं, उनका आप भरपूर प्रयोग कर सके। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को वो भी बार बताना चाहते हूं जिसके कारण आज कल लोग जीरन में असफल हो रहे हैं, कंगाल हो रहे हैं, परिशान हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं। दिखो, हम सब जानते हैं ये कर्म गुरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू वह जूट बोलना असत्य बोलना हम कभी भी कहीं भी किसी को भी जूट बोलने से पीछे नहीं हटते हैं असत्य बोलने से पीछे नहीं हटते हैं यह हम अपने ही कर्मों को खराब कर रहें आजकल तो मुझे देखने में और सुने में आ कि मंदिर में भी लोग जूट बोलने से डरते नहीं मंदिर में भी भगवान के सामने भी संथ भात्माओं के सामने भी वो जूट बोल देते और उस जूट से उनको लगता है कि उनका फाइदा होगा, वो दूसरे को मुर्क बना सकते हैं, लेकिन इस बात को ध्यान रखें, यदि आप किसी को मुर्क बराना चाहते हैं, तो कोई ना कोई आएगा जो आपको भी मुर्क अवश्य बनाएगा, आप यदि किसी को जूट ब कि कर्म, ये कर्म हमेशा लोट करके आते हैं अगर आप सूचते हैं कि किसी को ठक Biz change, किसी को आप आसत्य बहाए श्चुर्म कर रहें हर तो यह असमभव बन जाएंगे, हम पैसा मिल जाएगा, हम औरों की तरह और बढ़िया हो जाएगे, हमारा स्टेटिस बढ़ जाएगा, लेकिन यह सही नहीं, जो व्यक्ति गलत कर्म करता है, असत्य बोलता है, लोगों को ठकता है, जूट बोलता है, वो व्यक्ति कभी भी आगे नहीं बढ़ स जाहूंगे जूट मत बोलो किसी को ठगू नहीं ये दो काम विल्कुल भी नहीं कर दी जाए किसी को मुर्ख ना दुनाओ ये चीजें भी हमारे जीवन में असपलता लाती है दुर्भा के लाती है कंगाली लाती है तो इन चीजों से भी आप बचें और सत्य में बहुत शक्त हैं हम गुर्मा 20 साल से मंदिर जा रहे हैं हम 3 साल से पूजा कर रहे हैं अराधना कर रहे हैं फिर भी हम बहुत दुखी हैं बहुत परिशान हैं आप अपने दुख और कश्ट को तो स्वेम बढ़ा रहे हैं जब तक कि आपका मन साफ नहीं होता आपका अंधा करन साफ नही सब्क करें कि नहीं हम सहाइता जहां कोई मार्फ शेष नहीं सब्सक्राइब इसला इसला करते हैं सब्सक्राइब इश्वर भी उन्हीं व्यक्तियों के साथ होते हैं भगवान की इश्वरी सहेता भी उन्हीं को प्राप्त होती है मैंने सुना है एक दिन एक परिबार नेमिशा रिने पीर्थ में जा रहा था उस जमाने में बैल गाडिया चला करती थी तो बैल गाड़ी के द्वारा वो जा रहे थे के रस्ते में एक गाउं पढ़ा जिस गाउं का जो मार्ग था वो काफी वीरान था शाम भी हो चुकी थी सूरे भी डलने ही लगे थे उस समय जो गोड़ा गाड़ी वाला था उसने कहा कि आप लोगी ही रहे हम अभी पास के गाउं से कुछ काम करके आते ही उस गाड़ी में पूरा परिवार था माता पिता थे उनके बच्चे थे वो सब घबराने लगे रात चार लोग लट के साथ थे पूरा परिवार घबराने लगा वो आदमी भी घबराने लगा यह हो क्या रहा है यह गोड़ा गाली वाला लट साथ लोगों को क्यो लेके आया है वो समझ गया यह अवश्य ही हमें लूपना चाहता है उसने तुरंत ही यह जान करके कि अब तो क मार्ग नहीं है हम कहां जाएं उसने स्तुरंत ही भगवान श्री राम का नाम देना प्रारंब किया उसने अपनी पत्नी से कहा अपनी बच्चों से कहा और सभी राम नाम की दून लगाने लगे सभी भगवान को पोकारने लगे कि अचानक से ऐसा चमतकार हुआ घोड़े प तुम ही शर्म नहीं आती तुम वीरान जगे पर जान करके वीचारे लोगों को लूटते हो ये सुनते ही वो चारों के चारों लूटे रहे वहां से भाग गए गोड़ा घाड़ी वाला भगड़ा हो गया और कापनी दब उन दो नौजवानों ने उस गोड़ा घाड़ी व हम लोग तेरे साथ चलेंगे और यदि तोने उश्यारी करने की कोशिश करी तो हम तेरा सर तेरे धर से अलग करते हैं और वो पूरा परिवार राम नाम की दूरू पूरे रस्ते करते रहें और थोड़ी ही तूर तीत स्थान से थोड़ी ही दूर पर वो दोनों युवक जो भगवान की कृपा के वर उसी को प्राफ्ट हो सकती है जिसके जीवन सत्य हो इसलिए अपने जीवन में सत्य बोलें अपने आपको अंदर से और निर्मल और स्वच्छ करें ऐसा आप लोगों से निवेदन करतें इसके साथ ही आपको कहना चाहूँए कि अगर आप अपनी बुरी आदतों को नहीं छोड़ पा रहे हैं अगर आपको लगता है कि आपंधर सुधार करना चाहते हैं जीवन में शफन होना चाहते कर नहीं पा रहे हैं उसके लिए आपको क्या करना चाहिए आप तुरंट ही अपनी जनम कुंड़ी मुझे अत्वा हमारी गुरु जी गुरु रजनी शुशी जी को दिखाए हम आपकी जनम कुंड़ी देख करके उन ग्रहों को जो कमजोर हो रहे हैं उनको बलप्रदान करेंगे और आपको इतनी शक्ति देंगे कि आप अपने जीवन में अपने ग्रहों को ठेक करते हुए अपने आप में सुधार कर सकें और अपने जीवन में और परिवर्तन ला सकें अपने जीवन में सफल हो सकें इसके अलावा भी यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या है चाहे उधन से संबंदित हो, नौकरी से संबंदित हो, व्यपार से संबंदित हो, आपके घर, मकान से संबंदित हो, आपके शादी से संबंदित हो, प्रेम से संबंदित हो, या आपकी एजुकेशन, आपके क जानीए के अगरान के संचालन के लीयद घाारवीक प्रियोग की जाते हैं साती ही जो करीब लड़कियों के लिए में computer education फ्री कंप्यूटर सेंटर चलाती हूं उसमें ये प्रयोग की जाती है हर एक लड़की को स्कॉलर्शिप देने के ये काम आती है तो आप खुली दिखाने के माध्यम से इन सभी सिवाओं में भी सयोग कर सकते हैं आप सभी को अपना आशिरवात देती हूं आप सभी के जीवन में सफलता आए आप सभी अपने जीवन में तरक्की और उन्हती करें यही मेरी मंकल कामना है आप सभी को आशिरवात देते हुए जय श्यक्ति क्या आप कर्जे के बोज से दबे जा रहे हैं क्या आपका लोन कम होने के बजाए बढ़ता जा रहा है क्या आप कर्जदारों से परिशान हो चुके हैं तो आज ही 133 देशों में प्रसित शनी मंदिरवाले परम पूज्य गुरू रजनीश रिशी जी से अपनी सभी समस्याओं का समधान जानिए अधिक जानकारी के लिए संपर्प करें जानकारी के लिए टेशारों में प्रसित का समस्याओं का समस्याओं का समस्याओं प्रसित